हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल लर्निंग नीड पर। और यहाँ पे आज हम देखने वाले हैं कुछ समास से रिलेटेड प्रश्न। ये आपका एक रिवीजन के तौर पे एक छोटा सा वीडियो है जिसमें कुछ क्वेश्चंस आप देखेंगे, क्योंकि रिवीजन आपको पता है होते रहना है। भले ही मैंने कितनी सारी प्रैक्टिस सेट करा रखी है, भले ही कितनी थ्योरी पढ़ा रखी है, लेकिन रिवीजन के अभाव में चीज़ें बनती हुई चीज़ें भी भूल सकती हैं, इसलिए रिवीजन बीच बीच में चलता ही रहेगा। कल हम थ्योरी हालांकि देखने वाले हैं इसकी, तो उसके लिए आप रेडी रहिएगा। और अभी आज आप देखिए कि आपसे कितने ज़्यादा सही होते हैं क्वेश्चंस। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन बिना टाइम वेस्ट किए। तो आज का जो पहला प्रश्न है, अव्ययी भाव समास का प्रथम पद होता है क्या? प्रत्यय, संख्यावाचक, उपसर्ग या फिर अव्यय। चलिए देख लेते हैं। सही उत्तर होता है आपका इस प्रश्न के लिए अव्यय। जाहिर सी बात है अव्ययी भाव इसके नाम में ही जुड़ा है, तो अव्ययी भाव समास का जो प्रथम पद होता है वो एक अव्यय शब्द होता है। देखेंगे हमारा अगला प्रश्न जो कि काफ़ी अच्छा प्रश्न है आज का। अव्ययी भाव समास में पद के अंत में कौन सा लिंग होता है? नपुंसक लिंग, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग या फिर तीनों? थोड़ा सा डिफरेंट है क्वेश्चन, फटाफट से बताइए। तो देखिए अव्ययी भाव समास के पद के अंत में नपुंसक लिंग होता है। आपका ऑप्शन नंबर ए सही जाता है अगर आपने ए गेस किया है तो। ठीक है, जितने भी आपके अव्ययी भाव समास होते हैं उसके पद के अंत में बेसिकली म जैसे जुड़ा रहता है, त जुड़ा रहता है, अ जुड़ा रहता है, मतलब कुल मिला के नपुंसक लिंग ही होता है। देखेंगे इसी के साथ हमारा अगला प्रश्न, जिस समास में प्रथम पद प्रधान रहता है उसे क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययी भाव समास या फिर द्वंद्व समास। जहां पहला पद प्रधान हो। सही उत्तर हो जाता है आपका इस प्रश्न के लिए अव्ययी भाव समास। देखेंगे अगला प्रश्न, कृष्णाश्रितः में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व या फिर बहुव्रीहि। कृष्णाश्रितः बहुत ही प्रसिद्ध, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं और बहुत ही आपको ये तो बनने ही चाहिए। चलिए देख लेते हैं सही उत्तर इसमें जो हो जाता है वो आपका क्या होता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तत्पुरुष समास यहाँ पे है। तत्पुरुष समास कहाँ पर होता है? जहाँ पे कारक चिन्हों का लोप होता हुआ हमें नजर आता है जब हम उसका विग्रह करते हैं तो वो आपका तत्पुरुष समास होता है। और तत्पुरुष समास से प्रश्न ऐसे भी आते हैं कि कौन सा तत्पुरुष है, ठीक है, फिर कौन सी विभक्ति का तत्पुरुष है, ये भी प्रश्न आता है जो कि हम कल ऑलरेडी देखने वाले हैं थ्योरी में। जलमग्न शब्द में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व या बहुव्रीहि। जलमग्न, जल में मग्न, आप हिंदी में भी इसको करेंगे, अगर आपको संस्कृत में नहीं बन रहा है आप हिंदी में इसको जो है विग्रह कर दीजिए और तो ही आपको इसका उत्तर मिल जाएगा और बिल्कुल सही उत्तर मिलेगा। चलिए देख लेते हैं सही उत्तर क्या होता है। तत्पुरुष समास है, जैसे मैंने बोला जल में मगन, तो में मतलब एक कारक चिन्ह का लोप हुआ है यहाँ पे, तत्पुरुष समास हो जाता है। चौर भयम में कौन सा समास है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, अव्ययी भाव या फिर द्वंद्व।
चौर भयम, चौरात भयम, फटाफट से चलिए देख लेंगे क्या हो जाता है इस प्रश्न के लिए सही उत्तर। तो यहाँ पे भी तत्पुरुष समास हो जाता है। कुपुरुषः, इसमें कौन सा समास है? तो अभी जैसे मैंने आपको बताया कि तत्पुरुष समास में भी फिर ये भी पूछ लेता है कि कौन सा समास है ना, कौन सा तत्पुरुष है। यहाँ पे आपको वही बताना है, नई तत्पुरुष, प्रादि तत्पुरुष समास, गति तत्पुरुष समास या फिर उपपद तत्पुरुष समास। यहाँ पे कौन सा तत्पुरुष है? तो देखिए यहाँ पे आपका कुपुरुषः में कु जुड़ा हुआ है, है ना, कुपुरुषः में क्या जुड़ा हुआ है? कु। तो जो भी पद होता है जिसका पूर्व पद जो होता है वो प्र होता है, उसमें जो है प्रादि तत्पुरुष होता है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका सही उत्तर। यहाँ पे कु अव्यय जुड़ा हुआ होता है जिसमें भी आपका, जैसे कुपुरुष है, है ना, कु से कुछ भी आप कुरूप हो गया, इस तरह से कुछ भी आपका ऐसा हो जाएगा जिसमें आपका कु जो है अव्यय के रूप में जुड़ा रहेगा, वहाँ पे आपका प्रादि तत्पुरुष समास होता है। इसको आप रट के रख लीजिए, याद कर लीजिए। नई तत्पुरुष कहाँ पे होता है ये थोड़ा सा देख लेंगे इसको भी हम। नई तत्पुरुष क्या होता है? नकारात्मकता जहाँ जोड़ी जाए, नकारात्मक भाव जैसे अ जोड़ दिया जाए, है ना, बेसिकली अ करने के लिए, जैसे अनश्व हो जाता है आपका, अनुक्ता हो जाता है, अगजब बहुत फेमस है, तो अ जोड़ दिया जाता है, वो आपका नई तत्पुरुष हो जाता है। चलिए देखेंगे इसी के साथ हमारा अगला प्रश्न। महाराजः में समास है कौन सा? द्विगु, द्वंद्व, कर्मधारय, बहुव्रीहि। महाराजः, तो देखिए यहाँ पे बहुत ही आसान हो जाता है इसको, जहाँ पे भी आपका महा लगा हो, प्रधान लगा हो, इस तरह की चीज़ें जहाँ पे भी लगी हूँ, क्योंकि आपका ये पूछा भी गया था उन अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में एक प्रधानमंत्री प्रश्न आया हुआ था। तो यहाँ पे हो जाता है आपका कौन सा समास? तो कर्मधारय समास हो जाता है, क्योंकि विशेषण विशेष्य का यहाँ पे भाव हो जाता है। राजा की विशेषता बताइए कि महान राजा, ठीक है, मंत्री कौन से, कैसे मंत्री, प्रधानमंत्री, तो इस तरह से ये आपका कर्मधारय समास हो जाता है। द्विगु समास युक्त शब्द है इनमें से कौन सा? दूरादागतः, त्रिभुवनम, चंद्रशेखर, हरिहरौ। कुछ कमेंट्स इस वक्त आ रहे हैं संस्कृत MPTET का पढ़ाने के लिए, तो देखिए यहाँ पे मैं बता दूं कि MPTET के संस्कृत का जो सिलेबस है वो पूरा CTET वाला है। तो CTET संस्कृत की जो प्लेलिस्ट बनी है एक अलग से, आप जो लोग भी संस्कृत से देने वाले हैं MPTET, प्लीज़ आप जाके वो प्लेलिस्ट पूरा अच्छे से देख लीजिए, समझ लीजिए। आपका निश्चित रूप से गारंटेड है कि संस्कृत का एग्ज़ाम अच्छा ही अच्छा जाएगा, ठीक है। ये जो क्लासेस चल रही हैं जिसमें हिंदी से प्रश्न दिए हैं, ये आपका MPTET में ऐसे नहीं पूछेगा। MPTET में आपका CTET की तरह संस्कृत से क्वेश्चन पूछता है और पेडागॉजी सेक्शन उसमें आपका आना है। चलिए देख लेंगे सही उत्तर इस प्रश्न के लिए जो होता है वो हो जाता है ऑप्शन नंबर बी त्रिभुवनम, क्योंकि संख्यावाची है, आपको पता है द्विगुमित संख्यावाची होता है।
द्विगु समास का प्रथम पद होता है क्या? संख्यावाचक, विशेषणवाचक, उपमानवाचक, इनमें से कोई नहीं। तो हमने अभी जस्ट ऊपर ही देखा है कि संख्यावाचक होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही उत्तर हो जाता है। अन्य पद प्रधान जिस समास में होता है उसे क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास। मैंने आप लोगों को दो दिन पहले करंट अफेयर का एक वीडियो दिया था, एक्चुअली दो वीडियो दिया था एक सीरीज़ में। तो कुछ कमेंट्स आए थे कि जैसे हमारी पहले डेली करंट अफेयर वाली सीरीज़ चलती थी वो ज़्यादा बेटर थी, उससे आपकी प्रिपरेशन ज़्यादा अच्छी हो पा रही थी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या मुझे ऐसा लगा कि उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं है, इस वजह से मैंने उसको बंद कर दिया वो सीरीज़। पर बताइएगा अगर आपके लिए वो हेल्पफुल हो रही है तो फिर उसको हम कंटिन्यू कर सकते हैं, है ना। एक क्लास और देखेंगे, लेकिन ये है कि जब आपके लिए हेल्पफुल होगी तो ही, है ना, क्योंकि हमें वीडियो बनाने से उतना मतलब नहीं रहता, मतलब ये रहता है कि आपके लिए हेल्पफुल हो चीज़ें। सही उत्तर होता, ठीक है, सभी ने सही गेस किया, ऑप्शन नंबर सी बहुव्रीहि समास हो जाता है, अन्य पद प्रधान होता है जहाँ पे। चक्रपाणि में कौन सा समास है? तत्पुरुष, कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्वंद्व। चलिए देख लेंगे उत्तर जो सही होता है आपका बहुव्रीहि समास हो जाता है, भगवान विष्णु के लिए यूज होता है चक्रपाणि। सत्यनिष्ठ शब्द में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, द्वंद्व। सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे भी बहुव्रीहि समास ही हो जा रहा है। कृत प्रमाण में कौन सा समास है? तत्पुरुष, अव्ययीभाव, द्विगु, बहुव्रीहि। और सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए भी अगेन आपका बहुव्रीहि समास यहाँ पे भी हो जाता है। जहाँ पे भी अन्य पद प्रधान आ रहा है ऐसे सभी समासों में आपका बहुव्रीहि समास ही होता है निश्चित रूप से। ना तो यहाँ पे कोई कारक चिन्ह का लोप हो रहा है, ठीक है, ना ही इसका प्रथम पद अव्यय है और ना ही यहाँ पे कोई संख्यावाची पद है। बहुव्रीहि समास ही आपका इसका सही उत्तर होता है। सो, ये छोटा सा सेशन था, ये बस एक रिवीजन सेशन था क्योंकि चीज़ें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस मैंने आपको करा रखी है और अब इसकी थ्योरी जो है कल हम देखेंगे और थ्योरी के बाद फिर एक बड़ा सा प्रैक्टिस सेट भी इसका हम देखेंगे। सो, आपको पसंद आया है वीडियो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.